इतिहास क्या है? 1952 की बात, कांग्रेस सत्ता में आती है, 1963 में कांग्रेस सत्ता में आती है, 1977 का वो वक्त, इमरजेंसी का वक्त, जनता पार्टी सरकार बनाती है, 1980 में फिर कांग्रेस सत्ता में लौटती है, 1983 कांग्रेस सत्ता में आती है, लेकिन 1990 में फिर बीजेपी सत्ता में आ जाती है। 1992 में राष्ट्रपति शासन लगता है, 1993 में कांग्रेस आती है, 1998 में बीजेपी आती है, 2003 में कांग्रेस, 2007 में बीजेपी, 2012 में कांग्रेस, 2017 में बीजेपी। पिछले 20 सालों का अगर इतिहास 25 सालों का देखिएगा आप तो आपको थोड़ी सी हैरानगी होगी। 90 में देखिए बीजेपी आती है, 93 में कांग्रेस आती है, 98 में बीजेपी आती है, 2003 में कांग्रेस आती है, 2007 में बीजेपी आती है, 2012 में कांग्रेस आती है, 2017 में फिर बीजेपी आती है। तो यहां पर यही बड़ा सवाल है कि ताज बदलेगा या रिवाज बदलेगा, तो इसी को समझने की कोशिश करेंगे और एक्सपर्ट्स के पास, योगेश सोनी के पास चलेंगे। योगेश सोनी जी, 1990 की बात कर ले, तब से ही हम देख रहे हैं कि पिछले लगभग 20-25 साल से एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी। क्या लग रहा है आपको इस बार कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी सरप्राइज दोनों पार्टियों को कर सकती है, जैसा पंजाब में किया था?
कोई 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 दोराय नहीं है राजेश भाई। देखिए, जो इतिहास था उसके मैंने जैसे पिछले चंक में भी कहा, उस टोने टोटके पे बात ना करें। अगर इसका हम सजीव उदाहरण हाल ही में देखें तो उत्तराखंड में भी ऐसा ही हुआ।
जी।
लेकिन हम जो उस चीजों पे नहीं जाएंगे, हमें ऐसा लगता है कि अब जो इतिहास था वो बदल चुका है। चूंकि अब आम आदमी पार्टी जहां जहां कांग्रेस का वोटर्स था वहां पे खूब जमकर पूरे देश भर में सेंध लगाने में लगी हुई है और कोई दोराय नहीं, उसका उत्तर भी उसको मिला। देखिए, दिल्ली जब जीती थी तब तक वो दिल्ली में सीमित थे। आम आदमी पार्टी एकमात्र ऐसी पार्टी बनी जो एक गवर्नमेंट जो जिसे बीजे इस पंजाब में भी अपनी सरकार बना के नेशनल पार्टी का प्रारूप धारण करा। जब हम एक स्टेट से बाहर चले जाते हैं तो वो नेशनल पार्टी बन जाती है।
जी।
पंजाब में फिर कल्पना नहीं करी थी कि आम आदमी पार्टी इतने बड़े बहुमत से वो जीतेगी। क्योंकि देखिए, आम आदमी पार्टी की एक विशेषता ये है और बीजेपी में भी एक विशेषता ये है, ये अपने चुनाव को हल्के में नहीं ले रहे दोनों में। लेकिन एक कहानी अलग है, एक को अपनी जगह बनानी है और एक को अपनी जगह बचानी है। क्योंकि बीजेपी की भी खूबसूरत बात यह कि वो अपने बहुत छोटे चुनाव में भी पूरी ताकत झोंकती है।